एक एक शब्द दिल की गहराई से निकल रहा था भाई और बहनों सातारा संतों की भूमी है समाज को देश को दिशा देने वाले नित्रुत्व की भूमी है बीर संभाजी, बीर साहुजी, समर्त रामदा स्वामी, रामशाती प्रभुणे, स्रिमन्त प्रतापसी, सावित्रिवाई फुले, क्रांती सी नाना पाटिल जैसे अतुलिया, अतुलिया सामाजी और आध्यात्मिक नेत्रुत्वा इसी धर्ती से निकले है और यश्वंत राव चवान जी जैसा विजनरी राज नेता भी सातारा ने देश को दिया है मेरे लिए तो सतारा एक प्रकार से गुरु भूमी भी है उद्रेन राजे जी ने बड़ा आधर पुर्वक उस बात का उलेक किया और आज मैं जो किज भी कर पा रहा हूं जिन समस्कारों मैं पला बढ़ा हूं जिन से मैंने सिक्षा दिख्षा पाई है बे सतारा का खटाव गाउं के लक्ष्पन राव जी नामदार जिन को हम लोग गुजरात में वकिल साब कहा करते थे उनकी यह जन्मस्थली है और उनकी सिक्षा दिख्षा यहीं हुई थी बाद में वो गुजरात आये और मेरे जैसे की शिक्षा दिख्षा की जिमेवरी उन्होंने सबाली और इसलिए मेरे लिए गुरु भूमी भी है यही कारण है कि सातारा की यात्रा मेरे लिए तीत्थ यात्रा के भी समान है भाई और भेनों यह गवरों पुने इतिहास की घट्नाओं को स्मरन करने का रोमांज कारी अनुभाव है आज भी शयादरी परवत संखला के पीछे से जब सूरद निकलता है तो लगता है कि हाथ में केश्री द्वज लहराते हुए चत्रपति सिवाज महाराच चले आ रहे हैं यही वह प्वित्र भूमिया है जहां जिस जहां सिवाज महाराच मां भवानी के मंदिर के दर्शन किया करते हैं भाईयों और बहनों आज तक भारतिय जनता पार्टी के पास सिरफ सिवाजी महाराच के संसकार थे और अब हमारे पास सिवाजी महाराच के संसकार के साथ साथ उनका पुरा परिवार भी हमारे साथ है कि संस्कार और परिवार का यह संगम वीर सिवाजी के सपनों का महराष्ट्र उनके सपनों का अखन हिंदुस्तान एकता अभेद्यता एक भारत स्रेष्ट भारत इन सपनों का भारत बनाने में हमें एक नई ताकत मिलेगी नई उर्जा मिलेगी एक नया संबल मिलेगा भाई बाई और भेनों कि बीते पांच वर्सों से महा यूति की सरकार ने केंद्र में भी और महराष्ट में भी कि सिवाजी महराज के संस्कारों के अनुसारी काम करने का पूरा प्रयास किया है राष्टरक्षा और राष्टरवाद को हमने प्राथ्विक्ता दी है भारत भूमी पर बूरी नजर रखने वालों को मूह तोड़ जवाब दिया जाएगा सिवाजी महराज ने राष्टरक्षा के लिए ससक्त सेना को प्राथ्विक्ता दी उस कान में भी उन्होंने एक ससक्त नव सेना का निर्माण किया था बीते पांच बर्षों में हमारी सरकार ने भारत की सेना को दुनिया की ताकतवर सेनाओं की प्रंक्ति में लाकर के उस्त्रेणी में खड़ा कर दिया है जल हो थल हो नभ हो या अंतरीक्षो हो एक के बाद एक आधुनेक अस्त्र सस्त्र आज भारतिय सेना का एक अतूर्ट हिस्सा बन रहा है राष्ट रक्षा के लिए राष्ट के एकी करण के लिए महायूती की सरकार ने ऐसे फैसले लिए है जिनको लेने की हिम्माथ पहले नहीं दिखाई देती थी लेकिन दुरुभाग्य की बात यह है का जहां महाराष्ट में जो हमारे विरोध में खड़े है उन्होंने राष्ट्र रक्षा के लिए उठाए गए हर कदम का विरोध किया भाई और बहनों सातारा ने महाराष्ट के लिए अनेक शुरुवीर दिये हैं यहां के अब सिंगे मिलिटरी गाउंतो जैसे जैसे राष्ट रक्षा के लिए ही समर्पीत है वहां के घर घर से राष्ट रक्षक निकले हैं ऐसे संसकार जहां के हो वहां राष्ट का आहित करने वाली राजनित को जगह भला कैसे सहन हो सकती है यही कारण है कि कॉंग्रेस और NCP के नेता जब हमारे वीर जवानों के शौरिय पर सवाल उटाते हैं तो सबसे ज़्यादा ठेश मेरी ये सतारा की भूमी को पहुंचती है जब यह रफेल जैसे आदूनिक जहाज को लेकर अपप्रचार करते हैं तो मुझे विश्वात है कि राष्ट भक्तों की धर्दी को अपार पीड़ा होती है जब यह आर्टिकल 370 को लेकर अपपाएं फैलाते हैं तब पूरा सतारा गुस्से से भर जाता है जब वीर सावर के जैसे राष्ट नायकों को यह बदनाम करने का प्रयास करते हैं तब सतारा का पारा साथवे आसमान पर चड़ जाता है भाईय और भाणों कॉंग्रेस और NCP के नेता जन भावनाओं को नहीं समझ पा रहे हैं और जिसकी सजा पिछले लोग सभा के चुनाओं में पूरे देशवासी दे चुके हैं और इस बार भी चाए महराष्ट्र हो चाए हरियाना हो कड़ी से कड़ी सजा का जनता जनार्दन देने वाली है बलकि इस बार तो उनकी हालत और भी खसता है आप कल्पना कर सकते हैं कि इस सातारा को कभी ये अपना अभेद्ध किला माना करते थे वहां से लोग सभा चुनाओं लड़ने तक की हिम्मत नहीं कर पा रहे हैं कि कभी ये सीख एंचीपी के पास थी लेकिन एंचीपी वालों ने पृतिवराज चरवान जी को यहां से उतरने के लिए कहा लेकिन जमीन पर जो हालात है उनको भापते हुए उन्होंने कहा नहीं भाई माप करो कि उन्होंने वहां से उल्टा पासा फैका और कहा कि शरद्राव क्यों नहीं मैदर बे उतरते हैं लेकिन शरद्राव शरद्राव है वह हवा के रूख को भली भाती जानते है उसके वह बड़े खिलाड़ी है है और इसलिए उन्होंने साफ साफ इंकार कर दिया जी नहीं मेरा काम नहीं है कि साथ यह जो किस्सा मैंने आपको बताया है यह कोई सिक्रेट नहीं है बल्कि एक खुद पृत्विराज चमान जी का बयान है अपने इंटर्यू में उन्होंने यह कहा है यह सातारा के साथ साथ पूरे महराष्ट में कॉंग्रेज एंसीपी की यूती की यही एक सच्चाई बची है वहाँ दलों के भीतर भी दंगल है और दोनों दलों को नेताओं और कार्यकरताओं में भी जोरों का दंगल चल रहा है वो एक दूसरे को हैस्यत बताने के लिए बिसाथ बिछा रहे हैं वहीं दूसरी तरफ बाजपास सिवसेना की महायुती महराष्ट को और महान बनाने के मिशन पर निकल पड़ी है भाई और बैनों जहां कार्यकरताओं में गठबंदन में ही बटवारा है वो महराष्ट के समाज को एक जुट भला कैसे कर सकते हैं इनकी राजनीत का एक यह अधार है बाटो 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 और मलाइखा यह समस्कार छत्रपदी सिवाजी के बिल्कुल नहीं है उन्होंने तो समभाव और सदभाव से राश्ट सेवा का मार्ग हमको दिखाया है इसी राश्टे को बीते पाँच वर्चों में महायूती की सरकार ने ससक्त किया है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास इसको हमने साथन का मुल मंत्र बनाया है साथ्यों विकास में हर व्यक्ति, हर छेत्र की भागिदारी हो हमने ये सुनिशित किया है केंद्र वार राज्य सरकार ने हजारों करोड रुप्य के प्रोजेक यहां के लिए दिये है इसमें सडकों पर हाइवे पर ही हजारों करोड रुप्य खर्च किये जा रहे है करार गुहागर की फोर लेनिंग का काम हो या सातारा कागल की छे लेनिंग का काम ऐसे अनेक प्रकल परवर आज काम चल रहा है वरना पहले विकास के नाम पर कैसी राजनीती यहां पर होती थी इससे आप भली भाती परिकीत है मैं आपको पानी कहीं उदाराण देता हूँ जिसके लिए इस जीले का पुर्विक छेत्रा तरस्ता रहा है नब्बे के दसक में जब महायूती की सरकार थी तब यहां पानी की समश्चा को देखते हुए कुछ डेम के काम स्विक्रत हुए थे लेकिन महायूती की सरकार गई देम की वो फाइले भी दब गई 2014 के बाद केंद्र में अंदरेंद्र और महाराष्ट में देवेंद्र को अउसर आपने दिया पुरानी फाइले खुल गई अब सिंचाई की तमाम परियोजनाओं पर तेजी से काम चल रहा है और इसमें लक्षण राव जी नामदार की स्पुर्ति में बन रहा काटापूर योजनाओं भी उसका एक हिस्सा है बाई और बैनों महाराष्ट के महंति शेतकरी समाथ के नाम पर बाते और वादे बहुत किये गए उनके नाम पर नेतागिरी भी बहुतों ने चमकाई लेकिन सही माइने में सेतकरी समाथ के बारे में सोचने का काम महायूती सरकार ने ही किया है सिंचाई से लेकर कमाई तक के तमाम प्रयास हम कर रहे हैं महाराष्ट के सभी किसान परिवारों को पी-एम किसान सम्मान निधित कालाब सीधा उनके खाते में पहुंच रहा है लगू किसान परिवारों, खेद मद्दूरों को, छोटे-छोटे दुकानदारों को साट वर्ष की आयू के बाद पैंशन की सुवी धा भी तय हो चुकी है साथियों, गन्ना किसानों की मुश्किलों को हल करने के लिए हर संभव कोशिष बीते पांच वर्षों में की गई है गन्ने के लाबकारी मुल्य को लागत का डेड़ गुना से दिखताई किया गया है जब भी कोई समस्या हुई है, हमने ये कोशिष की है कि किसानों को उनका बकाया समय पर मिले अब ये सुनिस्चित किया जा रहा है कि बकाया हो या फिर दूसरी मदर वो सीधी गन्ना किसान के बैंक खाते में ही पहुचेगी हाल में ही केंदर सरकार ने साथ लाग मेट्रिक टन्चीनी के निर्यात पर छे हजार करोड रुपे से अधिकी सब्सीड़ी देने का फैसला लिया है इतना ही नहीं हमने ये बिताई किया है कि ये सब्सीड़ी भी सीधे गन्ना किसानों के खाते में जाए भाई और बेहनों गन्ना किसानों को सिरफ चीनी के भरोसे ना रहना पड़े इसलिए इतhenol के उत्पादन पर भी बल दिया जा रहा है देश भर में इसके लिए आधूनिक फैक्टरिया बनाई जा रही हैं हमारा प्रयास है कि आने वाले समय में पैट्रोल डीजल में करीब करीब दस प्रतिशत तक के इथेनोल का उप्योग किया जा सके जैसे जैसे इथेनोल की डिमान बढ़ेगी वैसे वैसे गन्ना किसानों को भी अधिक लाब मिलना तय है साथियों किसान हो जवान हो या युवा महायुति की सरकार हर वर के लिए समर्पीध है समाज के हर व्यक्ति हर परिवार को सिख्षा और सरकारी सेवाओं में उचित अवसर मिले इसके लिए हमने एक के बाद एक कदम उठाए है मराठा समाज को आरक्षन हो सामान ने वर के गरीब परिवारों को इतियात में पहली बार मिला हुआ आरक्षन हो ये महायुति की ही सरकार ने करके दिखाया है महायुति की सरकार का हमेशा से ये प्रयात रहा है कि किसी का शोषण ना हो, किसी का हक ना मारा जाए बीते पांच वर्ष में महिला ससक्तिकर्ण को भी अभुत्पुर्वबल मिला है हमारी बहनों की सुरक्षा से लेकर सम्मान के लिए पहली बार बड़े कदम उठाए गए है सामाजिक सदभाव की यही निती पूरे देश को पसंद आ रही है इसलिए पूरे देश का स्ने और आशिरवाद हम सब साथियों को मिल रहा है भाई और बहनों समाज में जब सदभाव होता है तब उद्योग लगते हैं उद्यम जिलता बढ़ती है आज मुद्रा योजना के तहट पूरे देश में स्वरोजगार से युवाज जुड रहे हैं स्वरोजगार और रोजगार का एक बहुत बड़ा माध्यम तूरिजम है सातारा के पाथ तो इतना कुछ है इतना कुछ है यहां इत्यास का गवरो भी है आध्यत्म की ताकत भी है और प्रकृति की छटा भी यहां मौजूद है सर्वाज चांगली फुले आसावी तरकास पठारा तिल सर्वाज चांगला धबदबा सावा तर वैजराईचा टूरिजम की इन संभावनाओं को बढ़ाने के लिए यहां कनेक्टिविटी की सुधिवदावों पर बल दिया जाएगा हमारा यह प्रयास रहेगा कि सातारा देश और दुनिया के हर टूरिस के पंदरा बेस डेस्टिनेशन में यह हमेशा बना रहना चाहिए सातारा ने स्वच्छता के मामले में जो रिकॉर्ड बनाया है उससे भी इसमें मदद मिलने वाली है और स्वच्छता के इस अभ्यान के लिए मैं सबसे पहले आपको प्रणाम करता हूँ आपको बधाई देता हूँ आपका धन्यवाद करता हूँ साथियों माहराज के विकास के लिए जो भी संकल्प हमने लिये हैं वो तभी सिद्ध हो सकते हैं जब आप महायुती के उमिद्वारों को जादा से जादा संख्या में विजई बनाएंगे ये तबी होगा जब 21 अक्तूबर को 21 अक्तूबर को क्या है 21 अक्तूबर को क्या है अरे जड़ा जोड से बताईए ना 21 अक्तूबर को क्या है 21 अक्तूबर को क्या है अरे 21 अक्तूबर को सोंबार है और रभी बार की जुट्टी फिर दूसरे दिन सोंबार की जुट्टी दो दिन की जुट्टी तो फिर मन करेगा चलो कुछ काम पूराने बागी है कर ले लोग वोड तो देने लुए वाले हैं या और शिवेंद्र जी है उदन राजी जी है तो इस बार तो बढ़ा बेड़ा पार है कि मैं वोड दूँ या न दूँ मैं तो चला जाओंगा मुंबई का काम करके आ जाओंगा फूने का काम करके आ जाओंगा मेरी आप से प्रार्थना है संडे मंडे दोनों छुट्टियां होने के बावजुद भी हम अपना पोलिंग बुथ नहीं छोड़ेंगे मेरी बात मानेंगे पक्का मानेंगे मेरी दूसरी भी एक बात है आज क्या एक काम मेरे लिए आप कर सकते हैं क्या मेरे लिए करेंगे सिवेंद्र जी और उद्रेन राजे जी अब तक जितने जांदा वोट्रों से जीते हैं वो सारे रेकॉर्ड तोड़के देंगे क्या उनके ही सारे रेकॉर्ड तूटने चाहिए तो मेरी बात पुरी करोगे आप लोग मैं बराबर देखो गा रिजल मुझे विश्वास है आप बहुत बड़ी ताकत लगाने वाले हैं मुझे विश्वास है आप गर-गर जाने वाले हैं मुझे विश्वास है आप लोग सभा के वोटिंग के रेकॉर्ड भी तोड़ने वाले हैं मुझे भी स्मास है, इस बार पुरूसों से महिलाएं जादा वोट करने के लिए निकलने वाली है, हर बूत मजबूत हो, अब पूरा समय, 21 तारीख शाम को मतदान पूरा हो तब तक, पूरी ताकत बूत में लगाएंगे, मतदाताओं के घरों में जाएंगे, एक-एक मतदाता को लोग तंत्र के इस महा उत्सों में जोड़ने के लिए आप पूरा प्रयास करेंगे, मला माईट आए, माजना देशा चा तुम चांदिर्धार पक्का है, आपन सारे फक्त मतदाना चा तारीखे चीज़ बाट पाहता है, मेरे साथ बोलेंगे, मैं कहूंगा, पुना आणुया, आप बोलेंगे आपले सरकार, पुना आणुया, पुना आणुया, पुना आणुया, आप सब हमें आशिरवात देने के लिए आए, एक बार फिर, आपका मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं, जाय माहराश्टा, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, बाहत बहुत धनिवार।